Hello everyone, welcome to my YouTube channel Rashi's Ras. तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ मकर संक्रांति पे बनने वाली खिचड़ी। खिचड़ी तो आप लोगों ने बनाई होगी, लेकिन मैं आपको बिल्कुल इसे परफेक्ट नाप के साथ बताऊँगी। तो आइए देखते हैं इसे मैंने कैसे बनाया है। तो यहाँ सबसे पहले आप मैंने यहाँ लिया है कि एक बाउल के करीब चावल। अगर आप इसका नाप करेंगे तो ये 200 ग्राम चावल है। और आपको यहाँ ध्यान रखना है कि चावल आपको इस तरह से छोटे वाले और थोड़े मोटे वाले लेने हैं। जो हम खीर में यूज़ करते हैं सेम वही चावल की खिचड़ी बनती है। तो आप यहाँ पर कोई बासमती चावल का यूज़ ना करें। अगर आपके पास नहीं है तो आप बासमती लें, अदरवाइज़ आप इस तरह का ही चावल लें। और यहाँ लिया मैंने ये हरी मूंग की दाल, आप चाहें तो इसकी जगह धुली मूंग की दाल भी ले सकते हैं। तो अब मैंने ये बाउल ले लिया है और हम इन दोनों को एक साथ मिला लेंगे और अच्छे से पहले वॉश कर लेंगे, क्योंकि चावलों में थोड़ा स्टार्च ज़्यादा होता है और दाल जो होती है वो थोड़ी गंदी होती है, तो इसे हमें धोना काफ़ी अच्छे से है। तो चार से पाँच आप बार आप इसे अच्छे से पानी से हाथों से रगड़ कर धो लें। दाल और चावल आपको जब तक धोने हैं जब तक आपके आपका पानी बिल्कुल से साफ़ ना लगने लग जाए आपको। तो चार से पाँच बार धोने के बाद आपके दाल चावल अच्छे से साफ़ हो जाते हैं। अब यहाँ पर मैं थोड़ा सा गुनगुना पानी डाल रही हूँ इसको भिगोने के लिए। भिगोने के लिए मैंने यहाँ गुनगुना पानी इसलिए लिया है क्योंकि ठंड का मौसम है तो दाल और चावल गलने में थोड़ा टाइम लेंगे। अगर आपको थोड़ी जल्दी बनानी है तो आप थोड़ा गुनगुना पानी डालें। अगर थोड़ा आप आराम से बना रहे हैं तो आप इन्हें एक घंटे पहले भिगो दें बनाने से पहले। लेकिन मैंने यहाँ गुनगुना पानी डाला है तो मुझे पंद्रह से बीस मिनट ही इसको गलाना होगा। अब मैंने यहाँ एक प्रेशर कुकर ले लिया है, उसमें मैंने ये दो चम्मच देसी घी डाल दिया है। वो आपके ऊपर है कि आप कौन सा जो आप कुकिंग ऑयल यूज़ करते हैं आप वो ले सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ देसी घी लिया क्योंकि मैं इसे मकर संक्रांति के लिए बता रही हूँ, तो इसलिए मैंने यहाँ देसी घी का यूज़ किया। यहाँ मैंने एक कड़ी पत्ता डाल दिया है और ये दो छोटे चम्मच जीरा और ये एक चुटकी हींग। आप चाहें तो इसकी जगह प्याज भी ले सकते हैं। तो जीरे के साथ एक एक मीडियम साइज़ की प्याज लेके आप इसमें डाल दें। लेकिन मैंने यहाँ बिना प्याज की खिचड़ी बता रही हूँ, इसलिए मैंने यहाँ केवल जीरे का यूज़ किया है। अब मैंने यहाँ एक बड़े साइज़ का टमाटर ले लिया था और उसे कट करके इस तरह से आप उसमें डाल दें। अब थोड़ा इसे हल्का सा गलने दें एक से दो मिनट के बाद। इसमें मैंने ये लिया है आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, ये दो छोटी चम्मच धनिया पाउडर और ये आधी छोटी चम्मच के करीब लाल मिर्ची पाउडर। और यहाँ लिया है मैंने ये दो हरी मिर्ची। ये बहुत अच्छी लगती है तो आप इसे स्किप ना करें खिचड़ी में। अब यहाँ मैंने डाला ये दो छोटी चम्मच गरम मसाला।
आप इसे थोड़े से एक से दो मिनट के लिए भून लें मसाले को। अब यहाँ लिया मैंने ये गाजर, ये दो छोटी मीडियम साइज़ की गाजर हैं और ये लिए मटर, ये पचास ग्राम मटर हैं और यहाँ ये दो छोटे आलू। आप चाहें तो और भी सब्जियाँ ले सकते हैं, जैसे कि बीन्स, फूल गोभी, जो भी आपके, जो आपको पसंद हो वो सब्ज़ी आप डाल सकते हैं। लेकिन मैंने यहाँ आलू, मटर, गाजर और टमाटर ही लिए हैं। अब आपसे दो से तीन मिनट के लिए इसे अच्छे से भून लें सब्जियों को। बस दो से तीन मिनट के आपको इस तरह से मसाले में इसको भूनना है सब्जियों को। अब ये डाल दिया मैंने नमक और ये गरम मसाला। अब आप इसे अच्छे से फिर से भून लें। तो आपको इस तरह से पाँच मिनट के करीब भूननी है। पाँच मिनट तक आप अपनी सब्ज़ी को अच्छे से भून लें। यहाँ मैंने आधी चम्मच के करीब चाट मसाला डाला है, ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालें वरना रहने दें। अब ये दाल और चावल ये अच्छे से भीग चुके हैं और आप इसे इसमें डाल दें। अब मैं यहाँ पानी का बताऊँ तो मैंने यहाँ एक कप दाल और चावल लिए थे, तो इसके तीन गुना पानी डलेगा। तो मैं तीन बाउल पानी अभी डाल रही हूँ और तीन गुना, तीन बाउल पानी मैं बाद में यूज़ करूँगी, वो आप आगे देखेंगे, तो इसलिए वीडियो को पूरा एंड तक देखें। तो मैंने यहाँ पर तीन बाउल पानी लिया है। आप उसी कप से पानी लें जिस कप से आप चावल लें। तो मैंने चावल इसी बाउल के नाप से लिए थे, तो इसलिए मैंने ती, तीन कप पानी पहले डाल दिया। अब यहाँ तीन सीटी आने तक आप इस कुकर को हाई फ्लेम पे चढ़ा दें, लेकिन आपको जो फ्लेम है वो छोटी वाली होनी चाहिए, बड़ी नहीं होनी चाहिए। अब यहाँ अपनी चटनी भी तैयार कर लेते हैं। इसके लिए मैंने हरा धनिया, थोड़ा सा पुदीना, टमाटर, काला नमक, जीरा और हींग लिया हुआ है। अब आप देख सकते हैं आपकी जो खिचड़ी है वो इस तरह के टेक्सचर की बनेगी। अभी मैंने इसमें तीन बाउल ही पानी डाला है, अभी इसमें तीन बाउल पानी डालना बाकी है। तो ये मैंने तीन बाउल पानी नाप के पहले से गर्म करके रख लिया था और आप इसे धीरे-धीरे इस तरह से चलाते हुए इसमें डाल दें। अगर आप एक साथ पूरा छः कप पानी डाल देंगे, छः बाउल पानी, तो वो आपके कुकर से बाहर निकलने लगेगी, इसलिए इसमें से दो बार मैं पानी डालती हूँ। और आप इसे धीरे से ही मिलाएं, वरना आपकी खिचड़ी कम हलवा ज़्यादा बन जाएगी। तो आप धीरे से इसको मिलाएं। लेकिन आपका जो नाप है एक कप चावल और छः कप नाप का पानी, पानी वो बिल्कुल परफेक्ट है। तो आप इसी तरह से पानी डालें।
अब यहाँ मैं इसमें थोड़ा सा तड़का और लगा रही हूँ। यहाँ फिर से मैंने दो चम्मच के करीब देसी घी लिया है। आप चाहें तो अपनी खिचड़ी तेल में भी छौंक सकते हैं और तड़का ऊपर से देसी घी का लगा सकते हैं। वो आपके ऊपर है कि आप कैसे, किस तरह से अपनी खिचड़ी को बनाना चाहते हैं। अब यहाँ मैं थोड़ी सी हींग भी डाल दी और ये मैंने डाली है लाल मिर्ची। आप चाहें तो यहाँ लहसुन का भी तड़का लगा सकते हैं, वो आपकी पसंद के ऊपर डिपेंड करता है। अब यहाँ डाल दिया ये मैंने हरा धनिया। हरा धनिया आप खिचड़ी पूरी तैयार हो जाए तभी डालें और आप आप इसे अच्छे से मिला लें। खिचड़ी वैसे इसी तरह के टेक्सचर की बनती है, तो इस इस तरह से आपको छः कप पानी में बिल्कुल परफेक्ट खिचड़ी आपकी तैयार हो जाएगी। तो आइए अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। अब मैं यहाँ थोड़ा सा घी ऊपर से और डाल रही हूँ, क्योंकि मेरे यहाँ घी इस तरह से डाल के ज़रूर खिचड़ी खाई जाती है। और आप भी एक बार इसको इस तरह से डाल के, क्योंकि खिचड़ी में जो मेन होता है ना वो देसी घी होता है, तो आप इसे ज़रूर डालें। और खिचड़ी को चटनी, आम के अचार और पापड़ के साथ सर्व करके सर्व करें और फिर खाएं, तो ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। और आप इस तरह से ज़रूर एक बार खिचड़ी बना के ट्राई करें। अगर आपको गाइज़ मेरी वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरे वीडियो को लाइक करें एंड शेयर करें। Thank you.